हर घरों में अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरीके से malai se ghee निकाला जाता है। लेकिन आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ सिर्फ दो मिनट में malai se butter और butter से ghee निकालने का तरीका। और यकीन मानिए जब ये तरीका देख लेंगे ना तो बाकी सारे तरीके भूल जाएंगे। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूँ Armano, welcome to my channel cook with Armano. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पर पंद्रह दिन का दूध का मलाई ले लिए हैं। तो ये गाय का दूध का मलाई है। तो जो हमारे घरों में ना नॉर्मल दूध आती है जिसे हम गर्म करते हैं और उसके ऊपर जो मलाई बैठ जाती है वही हमने मलाई लिया है। तो इसे हमने फ्रीजर में रखा था। अगर आप एक सप्ताह के लिए रख रहे हैं तो आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा दिन के लिए रखना है ना तो आप इसे फ्रीजर में ही रखें। तो अब इसे हम गर्म कर लेंगे। तो इसे हमें उतना ही गर्म करना है जितना कि इसे हम टच कर सकें। ज़्यादा इसे हमें गर्म नहीं करना है। अगर इसे हम ज़्यादा गर्म करेंगे ना तो ये घी छोड़ना चालू कर देगा। तो यहाँ पर देखिए इसे मैंने हल्का सा गर्म कर लिया है और इस तरह से चम्मच से चलाते हुए इसके गुठलियों को तोड़ लिया है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और यहाँ पर देखिए अगर ये ज़्यादा गर्म हो गया है तो आप इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लीजिए, लेकिन ये ज़्यादा गर्म नहीं है। आप चाहे तो इसे इसमें फिंगर डालकर चेक भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक चम्मच दही। दही को हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब ये सारा दही इसमें डाल देंगे और इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे हम ढक देंगे और इसे ढक के पाँच से छः घंटे के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। उसके बाद इसे हम पाँच से छः घंटे के बाद इसे हम दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। अब यहाँ पर देखिए इसे हमने पाँच छः घंटे के लिए बाहर छोड़ दिया था। उसके बाद इसे हम दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दिए थे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कितना बढ़िया से एकदम मक्खन की जैसा जम गया है। तो अब इसमें से हम घी निकालेंगे। तो घी तो बहुत तरीके से निकाला जाता है, लेकिन आज इसे हम सिर्फ दो मिनट में निकालेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पर लेंगे एक मिक्सर जार और इसमें ये मलाई डालेंगे। तो मलाई क्योंकि ज़्यादा है तो एक साथ सारे मलाई इसमें नहीं डालेंगे, दो से तीन बैच करके इसमें डालेंगे। अब इसे हम दस से बारह सेकंड के लिए चला लेंगे। तो ज़्यादा देर तक इसे हमें नहीं पीसना है, बस सिर्फ दस से बारह सेकंड के लिए। और यहाँ पर देखिए दस से बारह सेकंड के लिए हमने इसे चला लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से इसमें से मक्खन अलग हो गया है। और यहाँ पर देखिए जो ये बटर मिल्क होता है वो अलग हो गया है। तो अब इसे एक बड़ा सा बर्तन में ट्रांसफर कर लेंगे और इसी तरह से जो बाकी का बचा हुआ क्रीम है उसे भी दस से बारह सेकंड के लिए चला लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। तो लीजिए सारे क्रीम को हमने कुछ सेकंड के लिए मिक्सर जार में डाल के चला लिया है। और यहाँ पर देखिए पूरे एक मिनट भी नहीं हुआ है और इसमें से butter अलग हो गया है और ये जो बटर मिल्क है वो भी अलग हो गया है और वो भी बिना कोई मेहनत के। तो इसमें से पूरी तरह से butter निकालने के लिए हम क्या करेंगे ना, यहाँ पर देखिए हम चिल्ड पानी ले लिए हैं, इसमें हमने थोड़ा सा बर्फ़ डाल दिया है। अब ये बर्फ़ वाला पानी इसमें डाल देंगे। अब हम क्या करेंगे ना, इसी तरह से दो तीन बार चम्मच से चला लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं इसे चला रही हूँ ना, इसमें का जो butter है एकदम से अलग होते जा रहा है। तो है ना कितना आसान तरीका, वो भी बिना कोई मेहनत के, बिना कोई तामझाम के। तो अब हम क्या करेंगे ना, हाथ को अच्छे से साफ कर लेंगे और इसमें का जो butter है उसे हम निकाल के अलग एक बाउल में रखेंगे। तो इस तरह से हाथों की मदद से इसमें का जो एक्स्ट्रा बटर मिल्क है उसे हम इस तरह से हल्के हाथों से निकाल लेंगे। ये देखें कितने आसानी से इसमें से ये निकल गया है butter. अब इसे एक बाउल में रख लेंगे और इसी तरह से इसमें का सारा butter निकाल के अलग कर लेंगे।
तो लीजिए, हमने यहाँ पर सारे बटर निकाल लिए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कम मेहनत में और कम टाइम में कितने आसानी से इतने सारे बटर निकल गया है। अब आप चाहे तो इसे बटर के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम इसका घी बनाने वाले हैं। अब यहाँ पर देखिए, इसमें का जो बटर मिल्क निकला है, इससे आप छाछ बना सकते हैं या फिर इसका करी भी बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इसे अभी हम साइड रख देंगे। अब यहाँ पर गैस के ऊपर इस तरह से एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें सारा ये बटर डाल देंगे। अब बटर को हम अच्छे से पिघलने देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको फिर से याद दिला दूँ, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। और यहाँ पर देखिए, इस तरह से बटर पिघलना चालू हो गया है। तो इस तरह से बटर से घी बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस बटर अच्छे से पिघल जाए उसके बाद इसे हम तीन से चार मिनट तक और पका लेंगे। बस आपको इस बात का ध्यान देना है, गैस का फ्लेम हमेशा आपको लो टू मीडियम रखना है। लो टू मीडियम फ्लेम ही आपको इसे पकाना है। अगर ज़्यादा इसे आप हाई फ्लेम पर पकाएंगे ना तो घी करवा करवा लगेगा, तो इस बात को आपको खास ध्यान देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बटर अच्छे से पिघल गया है और इसके ऊपर इस तरह से ये झाग बन रहा है। तो इसे हमें तब तक पकाना है जब तक इसके ऊपर झाग खत्म ना हो जाए। तो चार से पाँच मिनट लग जाते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से ये घी पक रहा है और हमारे किचन में तो बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। और यहाँ पर आपको घी का कलर देखने में पीला पीला लग रहा होगा क्योंकि ये गाय का घी है। अगर आप भैंस का घी बना रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा एक पिंच के जितना हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं, जिससे कि देखने में घी का कलर पीला पीला लगे। वैसे टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो ऊपर का झाग है वो धीरे धीरे कम होते जा रहा है और इसका कलर भी चेंज होते जा रहा है। तो थोड़ी देर के लिए और इसे पका लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, इसे मैंने थोड़ी देर के लिए और पका लिया था और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से इसमें से घी निकल गया है। तो इससे ज़्यादा इसे हमें नहीं पकाना है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। अब यहाँ पर मैंने इसे ठंडा कर लिया है। अब इस तरह से एक बाउल लेंगे और इसके ऊपर ये छलनी रखेंगे। अब घी को इसमें अच्छे से छान लेंगे। तो फ्रेंड्स, एक बार इस तरीके से घी बना के ज़रूर देखिएगा, यकीन मानिए ये तरीका आपको बहुत पसंद आएगी। और यहाँ पर देखिए सारे घी हमने इस तरह से छान लिया है और थोड़े से मलाई में इतने सारे घी बन के तैयार हो गया है। और इसमें का जो ये खुरचन बचा हुआ है, आप इसमें चीनी डाल के भी खा सकते हैं या फिर इसमें चीनी डाल के पराठे में भर के भी बच्चों को भी दे सकते हैं। बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी। और ये हमारा बहुत ही आसान तरीके से झटपट बनने वाली कम मेहनत में बहुत ही टेस्टी और खुशबूदार घी बनके तैयार है। तो इसे एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। अब इसे हम इस तरह से किसी भी जार में भर लेंगे। तो उम्मीद है कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपना फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.